टीवी सीरियल अनुपमा को लेकर फैंस की डिमांट इस खास रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे अभी फिलाल आप देख रहे होंगे पाखी और अधिक की शादी का सीक्विंस चल रहा है जहां जम कर अपनी नानी को बेज़त किया है पाखी ने भई पाखी को नानी को नानी कहने में शरम आ रही थी तो पाखी ने हाई प्रोफाइल रिष्टदारों के सामने हाई प्रोफाइल दोस्तों के सामने नानी को कह दिया दूर की रिष्टदार ये अपने कानों से सुन लिया अनुपमा ने और अनुपमा नहीं कर पाई ये सब अब आगे आने वाले एपिसोट में आप देखेंगे हाई वोल्टेज ड्रामा जहां पर अधिक और पाखी को घर से बाहर का रास्ता अनुपमा दिखा देगी और कहानी में नया ट्विस्ट यहीं से आएगा फैंस चाहते हैं कि अनुपमा पाखी को सबक से खाए फैंस चाहते हैं कि पाखी दर दर की ठोकरे खाए इसी से जुड़ा हुआ एक डिमांड आई है अनुपमा की लाजली पाखी और अधिक से रिलेटिट भाई फैंस चाहते हैं कि अब कहानी सब की आगे बढ़े तो ऐस पर अनुपमा की कहानी में आप देखने वाले हैं एक तरफ काव्या भी वनराज से जित करेगी एक बार फिर से ममी पापा बनने की भाई काव्या वनराज से कहने वाली है कि मुझे भी बच्चे चाहिए मैं भी चाहती हूँ कि हम एक बेबी एडॉप्ट करें और वहां दूसरी आप देखेंगे इन सब के लिए तैयार वनराज होगा ही नहीं पाखी का प्रेगनेंसी ड्रामा और काफी ज्यादा गरीबी में अपनी जिन्दगी गुजारती हुई पाखी भी आपको नजर आने वाली है पाखी एक बर फिर से वनराज को इमोशनल ब्लैक्मेल करने की आएगा लेकिन अनुपमा उसे वन करने की पूरी पूरी कोशिश करेगी टीवी सीरियल अनुपमा की कहानी में यही ड्रामा दो साल के लीप से जुड़ा हुआ यही तड़का है जो आप सब लगते हुए देखने वाले हैं